हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे अपने चैनल पूजा के किचन में। आज हम मसाला पूरी की रेसिपी को देखने वाले। इसे आप अचार या फिर आलू की सब्जी, अगर ये दोनों भी नहीं है तो आप इसे सिंपल सूखा भी खा सकते हैं। इसे बनाने के लिए हम लेंगे डेढ़ कप गेहूँ का आटा। आप चाहे तो इसमें दो चम्मच सूजी भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा टेबलस्पून जीरा पाउडर, एक टेबलस्पून अजवाइन। बस इसे थोड़ा सा हाथ पर इस तरह से घिस कर डालना है, इससे इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। आधा टेबलस्पून हम डालेंगे नमक और एक टेबलस्पून डालना है चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स के वजह से पूरी खाने में तो अच्छी लगती है, लेकिन देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है, इससे इसका कलर अच्छा आता है। अब हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। दोनों हाथ पे इस तरह से घीस कर इसे डालें। अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालना है धनिया पाउडर। धनिया पाउडर का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा हमें करना है, इससे पूरी में टेस्ट अच्छा आता है। और आधा चम्मच डालेंगे गर्म मसाला। इन सब के बाद में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच दही। आप इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें, इससे टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। हम डालेंगे दो चम्मच कुकिंग ऑयल और लास्ट में डालेंगे हम फ्रेश कटा हरा धनिया। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले दही आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद में हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसका एक सेमी सॉफ्ट डो लगा लेंगे। याद रहे इसे बिल्कुल भी कड़क नहीं करना है या फिर ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। अब हम इसे ढककर आधे घंटे के लिए साइड में छोड़ देंगे। आधे घंटे बाद यहाँ पर हम देखेंगे आटा अच्छे से सेट हो चुका है। अब एक मिनट के लिए हम इसकी मालिश कर लेंगे। हम यहाँ पर लेंगे चकला और बेलन, लेकिन मैं यहाँ पर चॉपिंग बोर्ड ले रही हूँ और उस पर हम तेल लगाकर थोड़ा सा इसकी वापस से मालिश कर लेंगे। अब हम इन्हें दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और इसका एक रोल बनाएंगे और जितनी ज़रूरत है उस हिसाब से आप इसकी लोइयाँ कट कर लें। यहाँ पर मैंने सारी लोइयाँ कट कर ली है। अब एक एक कर कर हम छोटी-छोटी इसकी पूरियाँ बना लेंगे। बस पूरी बेलते समय हमें ज़्यादा इसे पतला बेलना नहीं है, वरना ये तेल में फूलती नहीं है। अब एक एक कर कर हम इस तरह से सारी लोइयाँ को बेल लेंगे और यहाँ पर हमारी पूरी बनकर रेडी है। इधर हमारा तेल भी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम उसमें एक एक कर कर पूरी डालेंगे। नॉर्मल आटे वाली पूरी जिस तरह से तली जाती है उसी तरह से हमें इसे तलना है। अब हम इस पूरी को तेल में डालते हैं। तेल ज़्यादा गर्म हो इस बात का हमें ध्यान देना है और पूरी डालने के बाद में गैस को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर रख सकते हैं।
अब हम एक एक कर कर सारी पूरियाँ इसी तरह से तल लेंगे। ये जो मसाला पूरी है, ये सफ़र में ले जाने के लिए एक अच्छा ऑप्शन है, या फिर आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें भी ये काफ़ी पसंद आने वाली है। इसे आप आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी या अचार के साथ खा सकते हैं, पर अगर ये दोनों भी चीज़ें आपके पास नहीं है तो आप सिंपल इसे सूखा भी खा सकते हैं। आई होप कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो। तो इस बारिश के ठंडे मौसम में गर्मा गर्म पूरी ज़रूर बना के खाएँ और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ। मिलते हैं अगले नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you.